तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, पेशेंट्स की queries पूछेंगे किस टॉपिक के बारे में। सबसे कॉमन और आजकल जो बहुत ही ज़्यादा पेशेंट्स में मिल रहा है वो है Oligospermia, यानी लो स्पर्म काउंट, कम शुक्राणु। तो शुरू करते हैं अपनी वीडियो। आपकी queries, आपके क्वेश्चंस या फिर आपके कुछ भी डाउट्स हैं, आज हम उन्हें क्लियर करेंगे। तो सर, पहला सवाल कि पेशेंट व्यूअर्स पूछते हैं कि सर जो WHO ने एक थ्योरी दी है कि आपका स्पर्म काउंट पंद्रह मिलियन होना चाहिए फॉर हेल्दी कंसीविंग, इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
कंसेप्ट है। मेरे हिसाब से वो भी दिक्कत में नहीं है, मतलब मेरे हिसाब से वो भी सही है, क्योंकि मैंने ऐसे पेशेंट भी देखे हैं जिनके 50 मिलियन स्पर्म काउंट है बट उनको कंसीव नहीं हो रहा, बट ऐसे भी पेशेंट देखे हैं जो 14 मिलियन में स्पर्म काउंट है बट वो भी कंसीव हो गया। तो मेरे हिसाब से एज ए डॉक्टर मैं ये कहता हूँ कि 10 मिलियन है तो वो भी बहुत है, और जिनके 90 मिलियन है वो भी बहुत कम है। वो इसलिए कहता हूँ क्योंकि 90 मिलियन वालों के भी कंसीव नहीं हो रहे किसी किसी के, और 10 मिलियन वालों के कंसीव हो जाते हैं। तो मेरे हिसाब से ये एक पोर्शन है, या एक जगह मैं बात करूँ तो एक ऐसी कपल्स के अंदर मेरे ख्याल से प्रॉब्लम ज़्यादा है। वो ऐसा है कि सिंपली जब हम नेचुरली कंसीव कर रहे होते हैं तो कपल्स के अंदर एक हड़बड़ाहट सी होती है, उनको जल्दबाजी सी होती है। एज ए मेल को बहुत ज़्यादा हड़बड़ाहट होती है, उसको लगता है बस जल्दी से स्पर्म इजैकुलेट होए और कंसीव होए और ये सारी चीज़ें हो। मतलब उन्होंने सिर्फ एक रास्ता बना दिया है कि ये बच्चा पैदा करना है तो वो जल्दी जल्दी इस प्रोसीजर को करते हैं। ना वो इंटरकोर्स को एंजॉय करेंगे, ना वो सेक्स ड्राइव को एंजॉय करेंगे, बस वो सिर्फ और सिर्फ एक पेन की तरह उस इंटरकोर्स को स्टार्ट करते हैं, जिससे उनको वो दिक्कत आती है, जिससे कंसीव नहीं हो पाता। एक्चुअली क्या होता है कि जब भी बॉडी, मेल या फीमेल बॉडी, जब दोनों ही एक सही जगह पर, सही मोमेंट पर और सही टाइमिंग पर दोनों की बॉडी आपस में मिलती है तो सिंपली उसमें एक अलग स्पार्क होता है, उनकी कंपैटिबिलिटी मायने रखती है, उनका एक मोमेंट, वाला मोमेंट मायने रखता है। अगर इंटरकोर्स अगर आप कर रहे हैं, एज अ मेल से बात करूंगा तो मैं, मेल अगर इंटरकोर्स कर रहा है और वो जल्दबाजी में कर रहा है, हड़बड़ाहट में कर रहा है कि बस जल्दी जल्दी करो और अपने काम में लगो, तो समझ लीजिए कि वो एज ए चाइल्ड कंसीव नहीं होगा। You need to give time during sex. आपको वो मज़े से लेना है, ऑर्गेज्म फील करना है, सारी फील करनी है। अगर जल्दबाजी करोगे तो कंसीव नहीं होता।
थैंक यू सर, आपका आंसर, आपका जो आपने जवाब दिया है इस व्यूअर को, मे भी उन्हें समझ आया होगा। सर, अगले व्यूअर हमसे पूछना चाहते हैं, जिन्हें Oligospermia यानी कम स्पर्म काउंट बनता है, उनके जो motility है वो कैसे बढ़ सकती है, कैसे ठीक होगी?
देखो, motility बढ़ाने के लिए कोई अलग अलग चीज़ नहीं होती। सिंपल ही बात है, हम ज़्यादातर मोटिलिटी के इश्यूज़ उन्हीं में देखते हैं जिनकी लाइफस्टाइल थोड़ी सी स्टेगनेंट सी है, रुकी हुई लाइफस्टाइल है, कोई एक्टिवनेस नहीं है, सेडेंट्री लाइफस्टाइल है जिनका, जो रुके रहते हैं, मतलब उनका काम ज़्यादातर सिस्टम के साथ है, फिज़िकली एक्टिव नहीं है, बाहर ज़्यादा सैर वैर वॉक वगैरह नहीं करते, सुबह बिस्तर पे बैठते हैं, शाम होते ही बिस्तर पे से उठते भी हैं तो फिर वो बस थोड़ा बहुत खाना पीना और अपने आसपास के चक्कर लगा कर फिर आकर वहीं पे सो जाना। हम उन्हीं की लाइफस्टाइल के ऊपर देखते हैं कि उनकी जो मोटिलिटी होती है वो हमें लो मिलती है। अगर आप एक्टिव हैं, अगर आपके स्पर्म काउंट सही हैं और आपकी एक्टिवनेस बॉडी बनी हुई है, थोड़ा बहुत आप फिजिकल एक्टिव रहते हैं, तो शायद आपको मोटिलिटी का इशू नहीं आएगा। बट जहाँ पर भी हमने मोटिलिटी का इशू देखा है वहाँ पर दो रीजंस ज़रूर देखे जाते हैं। एक varicocele का, जो नॉर्मल पेशेंट्स को पता होता है varicocele का, और दूसरा होता है कि लाइफस्टाइल, जैसे मैंने आपको बताया अभी लाइफस्टाइल के बारे में, जो लाइफस्टाइल है उसको थोड़ा सा हम बदल सकते हैं, जिसमें हम एक्टिविटी को परफॉर्म करवाएं। तो वहाँ पर हम देखते हैं कि पेशेंट में ड्रास्टिक चेंज आते हैं जब वो फिजिकली एक्टिव थोड़े से होते हैं। तो एज सच एक्सरसाइज करें या वॉक करें या रनिंग करें, कुछ ना कुछ हमने उन्हें फिजिकली एक्टिविटी रोज़ डेली बेसिस पे करनी ही पड़ेगी।
सो सर, Oligospermia में मेनली कंसर्न होता है स्पर्म काउंट, आपकी मोटिलिटी और मॉर्फोलॉजी। तो एक व्यूअर पूछना चाहते हैं कि मॉर्फोलॉजी कैसे ठीक होगी या मॉर्फोलॉजी कैसे ख़राब हो जाती है, या इसके बारे में आप क्या बताएंगे?
देखो, सिंपली मॉर्फोलॉजी कोई स्ट्रक्चर होता है बेसिकली स्पर्म का। मॉर्फोलॉजी को हम क्या कहते हैं कि आपका स्ट्रक्चर क्या है, जिसमें आपका हेड आएगा, नेक आएगा, टेल आएगी, ठीक है। अब ये तीन चीज़ें एक मेजर चीज़ होती है, एक स्ट्रक्चर को डेवलप करती है स्पर्म के। स्पर्मेटोजोआ भी बोल देते हैं उसको। स्पर्म का जो स्ट्रक्चर होता है वो उसमें से अगर टेल मिसिंग है या नेक जो है वो थोड़ी सी छोटी है या है ही नहीं, या फिर हेड सिर्फ डेवलप हो गया है या दो हेड हो गए, तो उस स्ट्रक्चर की बनावट को मॉर्फोलॉजी बोला जाता है। पहले तो ये समझते हैं। अगर स्ट्रक्चर आपके डिफेक्ट हो रहे हैं या कुछ भी डिफेक्टिव उसमें स्ट्रक्चरली आ रहा है तो उसके लिए हम सप्लीमेंटेशन को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि बहुत सारे पेशेंट्स होते हैं इंडिया में, तो खास करके बहुत सारे पेशेंट्स जो हमारे पास आते हैं वो ज़्यादातर वेजिटेरियंस होते हैं, और वेजिटेरियंस भी आज की डेट में वही मैं बोलूँगा लाइफस्टाइल थोड़ी ऐसी है जो हम पानी पीते हैं आरओ का पीते हैं, ठीक है। आरओ का पानी में मिनरल्स नहीं होते, बाहर की जो सिंपली हम जो वेजिटेबल्स भी खाते हैं वो भी पहले जैसे ऑर्गेनिक नहीं है, उसमें भी फर्टिलाइज़र्स के साथ है। तो बहुत अलग अलग चीज़ें अब आज की डेट में हमारे सराउंडिंग में है। तो इसीलिए यहाँ पर आज की डेट में मैं ये कहता हूँ कि आप अगर वेजिटेरियन हैं तो दो सप्लीमेंट को ज़रूर लीजिए, जिस जो ज़्यादातर हमेशा नॉनवेज में मिलता है। अगर आप नॉनवेज नहीं खाते हैं तो आप मार्केट में अवेलेबिलिटी है विटामिन डी और बी ट्वेल्व की। आप मिथाइलाकोबालामिन जो होता है वो बी ट्वेल्व के लिए होता है। ये सॉल्ट का नाम बता रहा हूँ मैं आपको, आपके व्यूअर्स को सॉल्ट का नाम बता रहा हूँ। जो सॉल्ट है ये आपको किसी भी केमिस्ट पे मिथाइलाकोबालामिन के नाम से मिल जाएगा। आप इसको बी ट्वेल्व के बी ट्वेल्व इंटेक के लिए आप ले सकते हैं। दूसरा होता है विटामिन डी। विटामिन डी के बहुत सारे ड्रॉप्स भी आते हैं, सैशेज भी आते हैं, कैल्सिफेरॉल, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें आती हैं। आप उसको थोड़ा सा डेली बेसिस पे कंज्यूम करना स्टार्ट कर दीजिए, जिससे क्या होगा, आपकी जो मॉर्फोलॉजी है वो शायद ठीक होने पे आ सके। अब बहुत सारे पेशेंट्स को मॉर्फोलॉजी के लिए बहुत अलग अलग चीज़ें दी जाती है, बी ट्वेल्व और ये सारी सप्लीमेंट। तो आप बी ट्वेल्व के लिए मिथाइलकोबालामिन और विटामिन डी के लिए आप अराकिटोल ले सकते हैं।
तो सर जो आपने अभी हमें बताया उसमें हमें ये भी जानकारी मिली कि ऐसे कौन से फूड सप्लीमेंट्स हैं जो हम ऐड कर सकते हैं जिससे हमारा जो क्वालिटी ऑफ स्पर्म है, चाहे वो motility हो, मॉर्फोलॉजी हो, वो बढ़ सके, जो इन्हांस हो सके। सर लास्ट क्वेश्चन है हमारे व्यूअर का कि आप आयुर्वेदा का ट्रीटमेंट देते हैं, उससे कैसे Oligospermia ठीक होता है या वो एक ट्रीटमेंट का प्रोसेस क्या होता है?
देखो, आयुर्वेद आज का नहीं है, एक एंशिएंट साइंस समझ लीजिए आप उसको। अगर मैं बात करूं कि आज से कुछ बीस या पच्चीस सौ साल पहले या साठ साल पहले, सत्तर साल पहले या सौ साल पहले, उस टाइम ये प्रॉब्लम्स थी, आज की नहीं है, बट आजकल ज़्यादा है, उस टाइम से बहुत ज़्यादा है। पहले ऐसा नहीं होता था, पहले होते थे कुछ कम होते थे पेशेंट्स, बट उस टाइम ये तब डेवलप की गई आयुर्वेद है। अब यहाँ पर सबसे पहले क्या चीज़ होती है कि हम अंधेरे कमरे के अंदर तीर नहीं मार सकते, हमें आपकी सारी हिस्ट्री चाहिए। अब मैं ये बोलूँ कि मैं सिर्फ आपके स्पर्म काउंट या शुक्राणु बढ़ा सकता हूँ, तो मैं आपको जो दवाई दे रहा हूँ वो मैं हर किसी को वाली दवाई नहीं दे सकता। आयुर्वेद के भी कुछ कंसेप्ट्स हैं कि अगर आप किसी ऐसी रूट कॉज पे काम करो जो आपको समझ आ रही है, तो आप शायद उसको कवर कर सकते हो या उससे अचीव कर सकते हो। जैसे हम पेशेंट्स में बहुत सारे देखते हैं कि जिनमें लो स्पर्म काउंट आया है, वो कॉज ऑफ उनका मे बी शायद एल एफ टी है, या बड़े लंबे टाइम से एंटीबायोटिक्स खाए हैं, टी बी वी बी का हुआ है दिक्कत, या फिर बहुत आ, लंबे टाइम से वो इनएक्टिव रहे हैं एजिकल फिजिकल एक्टिविटी में परफॉर्म होने के लिए, या उनको कोलाइटिस बना हुआ है, बड़े लंबे टाइम से इंडाइजेशन जैसी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई हुई है। तो हम ज़रूरी नहीं है आयुर्वेद को सिर्फ और सिर्फ हम उनके स्पर्म काउंट ही बढ़ाएंगे, उसके साइड बाय साइड हमें ये भी ध्यान रखना है कि उनका जो डाइजेशन है उसको भी ठीक करो, उनका जो लीवर का डिसऑर्डर है उसको भी ठीक करो, उनके अगर इंटेस्टाइन में हल्की सी स्वेल्ड है या लूप्स हैं तो उसको भी ठीक करो। इसलिए आयुर्वेद आज की डेट में थोड़ा सा एडवांस हो चुका है, क्योंकि वो भी समस्या को गहराई से समझता है आपकी रिपोर्ट्स पे। तो रिपोर्ट्स करवानी आयुर्वेद में भी इतनी नेसेसिटी है। पहले के ज़माने में एक नाड़ी ज्ञान होता था, उस टाइम क्या होता था, जब ये लैब्स नहीं थी, ये जितने भी टेक्नीशियंस नहीं थे, तो उस टाइम क्या होता था, हम नाड़ी देखते थे, नाड़ी देखकर बताते थे कि भैया आपको ये ये दिक्कत हो रही है। तो उस टाइम इतना एडवांस और कोई साइंस नहीं थी जितना आयुर्वेद था कि वो नाड़ी देखकर ये बता देता कि आपके अंदर कौन सी नाड़ी से क्या ट्रबल आपको दिखाई देने को मिल रही है। आज की डेट में एडवांस है, इतनी सारी अल्ट्रासाउंड के सेंटर्स हैं, सीमन एनालिसिस के सेंटर्स हैं, बहुत अलग अलग ब्लड के सेंटर्स हैं, बहुत अलग अलग जगह पे अलग अलग आपको ये डायग्नोस्टिक सेंटर्स मिल जाएंगे, आपको लैब्स मिल जाएंगी। तो मेरे ख्याल से उनके ऊपर बिलीव करना ज़्यादा आसान है एज़ कंपेयर टू नाड़ी। तो सिंपली आपके आपके पास रिपोर्ट्स है तो आप बेचिंतित होकर मेरे को शेयर कर सकते हैं, मेरी टीम से बात कर सकते हैं।
थैंक यू सर, आपने टाइम दिया, इन व्यूअर्स के क्वेश्चंस आंसर करें। आई होप जितने भी व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, जितने भी पेशेंट्स हमें देख रहे हैं, वो ये जान चुके हैं कि Oligospermia ठीक हो सकता है। अगर आपके शुक्राणु कम हैं तो वो ठीक हो सकते हैं और आप कंसीव कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ और जानना है, आपके कुछ और क्वेश्चंस हैं, क्वेरीज हैं जो हम डॉक्टर हिमांशु से पूछ सकते हैं, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उन्हें कमेंट करें और हम उन्हें अगली वीडियो में कोशिश करेंगे कि डॉक्टर हिमांशु आप तक वो जवाब पहुंचाएं। Thank you and take care.